Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं अनुभव गुप्ता। तो यार एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है कि MDI Gurgaon के फॉर्म्स लाइव हो चुके हैं। सो, आज की वीडियो के अंदर हम कंप्लीट बात करने वाले हैं कि एडमिशन प्रोसेस क्या है, टॉप प्रोग्राम्स कौन से, Eligibility क्या है, एग्जाम कौन से एक्सेप्ट करेगा, Placements क्या है, समर Placements क्या है, स्कॉलरशिप्स क्या है, स्पेशलाइजेशंस क्या है, सब चीजों के बारे में हम कंप्लीट डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे आपको कैट MBA के mocks and videos free of cost provide होते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट ये भी है कि कैट 30 डेज के एडवांस workshops की एनरोलमेंट स्टार्ट हो चुकी है। ये ट्वेल्थ अक्टूबर से टेंथ नवंबर तक चलेगी। इसमें 30 डेज आपकी रोज रात में क्लासेस होंगी जो कि 9 बजे से रात में 12 बजे तक होंगी और 100 आवर्स से ज्यादा का आपको लाइव वर्कशॉप कंटेंट मिलेगा। सारे टॉपिक्स कवर्ड होंगे कैट एग्जाम के लिए। 30 60 90 अप्रोच पे चलेंगे, एक्यूरेसी एंड अटेम्प्ट पे फोकस होगा, रिकॉर्डिंग एंड रिवीजन भी मिलेगी। वैसे तो इसकी फी फाइव ट्रिपल नाइन है, लेकिन आप इसको अभी फोर ट्रिपल नाइन में अवेल कर सकते हो। इसमें एनरोल करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट पे विजिट करना होगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हो। इस तरीके से कुछ टाइम टेबल रहने वाला है। ट्वेल्थ अक्टूबर से ये क्लासेस शुरू होंगी और आप देख सकते हो कि ये टेंथ नवंबर को दिवाली से पहले पहले आपकी सारी की सारी रिवीजन workshops ओवर हो जाएंगी। अगर फ्रेंड्स हम बात करें एमडीआई के बारे में, तो एमडीआई एक टॉप टियर कॉलेज इसको माना जाता है MBA के अंदर। ये सेटअप हुआ था 1972 के अंदर और फर्स्ट इन्होंने पीजीपीएम प्रोग्राम अपना 1994 में निकाला था। एंड ये एम करता है to be globally recognised management school through academic excellence and continuous innovation and nurture कर सके रिस्पॉन्सिबल लीडर्स, जिससे कि क्यूरेट करे जा सके, क्रिएट करी जा सके सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव्स। तो एमडीआई को अगर हम रेट करें तो टॉप MBA कॉलेजेस के अंदर डेफिनेटली एमडीआई का नाम आएगा। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कि अब एमडीआई के दो कैंपसेस हैं, इनका जो मेन कैंपस है वो गुरुग्राम कैंपस है, बिल्कुल मेन हाईवे के ऊपर से ही दिखता है, और दूसरा इनका मुर्शिदाबाद का है। दोनों के ही फॉर्म्स आ गए, लेकिन आज की वीडियो के अंदर हम स्पेसिफिकली गुरुग्राम यानी कि गुड़गांव वाले कैंपस को ही कवर करेंगे। ये जो मुर्शिदाबाद वाले कैंपस है इसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो बना देंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप इसका फॉर्म भरना चाहते हो तो आपको इस लिंक पे जाना है M D I dot A C dot in. यहाँ पे जाके अप्लाई का फॉर्म आएगा। जब आप अप्लाई पे क्लिक करोगे तो आपको ये सारे प्रोग्राम्स दिखेंगे। प्लीज इससे पहले आप इस वाले अप्लाई पे क्लिक करो। हर एक प्रोग्राम जिसके बारे में आप पढ़ना चाह रहे हो प्लीज उसके ब्रोशर को थॉरली रीड कर लीजिए, उसके बारे में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको पता होनी चाहिए। बिना किसी कॉलेज के ब्रोशर को रीड करे प्लीज उसके प्रोग्राम में अप्लाई मत करना। जब आप इसका ब्रोशर रीड कर लो तो आपको यहाँ पे जाके अप्लाई पे क्लिक करना है।
और इस तरीके से आपका एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स डालनी होंगी और आपकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू हो जाएगी। आपको एमडीआई का सेपरेट फॉर्म भरना पड़ेगा। अगर आप इसका ये सेपरेट फॉर्म नहीं भरोगे तो एमडीआई आपको कंसिडर नहीं करेगा। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कौन कौन से प्रोग्राम्स है तो एमडीआई में चार प्रोग्राम्स है। सबसे पहले तो इनका एक जनरल पीजीडीएम का प्रोग्राम है, फिर पीजीडीएम स्पेशलाइजेशन एचआरएम का प्रोग्राम है, फिर पीजीडीएम स्पेशलाइजेशन इंटरनेशनल बिजनेस का प्रोग्राम है and PGDM specialisation business analytics का प्रोग्राम है। अगर हम चारों ही प्रोग्राम्स के बारे में बात करें तो अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो अगर आप MDI Gurgaon में सिर्फ अप्लाई करते हो तो आपको थ्री थाउजेंड रुपी फी पे करनी है। अगर आप मुर्शिदाबाद में अप्लाई करते हो तो आपको थाउजेंड प्लस जीएसटी यानी कि इलेवन एट्टी आपको पे करना है। और अगर आप दोनों में अप्लाई करना चाहते हो तो आपको थर्टी फाइव नाइनटी दोनों के अंदर पे करना है। और अगर जो एनआरआई बच्चे हैं उनको eight thousand four hundred ninety six पे करना है। और अगर हम टाइमलाइन के बारे में बात करें तो टाइमलाइन ये है कि भाई कैट की रजिस्ट्रेशन शुरू होके खत्म भी हो चुकी है। इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस है वो ट्वेंटी सिक्स सितंबर से शुरू हुई है। ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को MDI Gurgaon की जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो खत्म हो जाएगा, वो बंद हो जाएगा। और कैट की जो डेट है वो 26 नवंबर यानी कि कैट की डेट से दो दिन पहले ही एमडीआई का फॉर्म खत्म हो जाएगा। तो अगर आपको MDI Gurgaon का फॉर्म भरना है तो आपको कैट से पहले भरना पड़ेगा, कैट के बाद ये भरने का आपको ऑप्शन नहीं देंगे। अगर फ्रेंड्स हम बात करें स्पेशलाइजेशंस की तो अगर कोई बच्चा पीजीडीएम करता है तो वहां पे आपको सिक्स टर्म्स देखने के लिए मिलते हैं, ट्राइमेस्टर्स जो होते हैं, और हर एक साल में तीन तीन ट्राइमेस्टर्स होते हैं। और आप देख सकते हो कि कौन कौन सी स्पेशलाइजेशंस आप पीजीडीएम में कर सकते हो। तो पीजीडीएम के अंदर आप अकाउंटिंग एंड फाइनेंस में स्पेशलाइजेशन कर सकते हो, इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट के अंदर, मार्केटिंग के अंदर, ऑपरेशंस मैनेजमेंट के अंदर और स्ट्रैटेजी मैनेजमेंट के अंदर। ये डुअल स्पेशलाइजेशन भी ऑफर करते हैं। और स्पेशलाइजेशन के अंदर मिनिमम फाइव इलेक्टिव कोर्सेज आपको करने पड़ते हैं। अगर फ्रेंड्स हम Eligibility के बारे में बात करें तो Eligibility पीजीडीएम एचआरएम के लिए थोड़ी सी डिफरेंट है और इंटरनेशनल बिजनेस के लिए थोड़ी सी डिफरेंट है। क्या है इसको हम देखते हैं कि मिनिमम 50% मार्क्स तो आपके टेंथ एंड ट्वेल्थ में होने ही चाहिए। उसके बाद आपकी अगर मैं एचआरएम और पीजीडीएम के बारे में बात करूं तो एचआरएम एंड पीजीडीएम के लिए आपको बेसिकली जनरल प्रोग्राम और एचआरएम के लिए मिनिमम थ्री इयर्स की ग्रेजुएशन चाहिए जिसमें आपके एटलीस्ट 50% मार्क्स हो। लेकिन अगर आप इंटरनेशनल बिजनेस के अंदर अप्लाई करना चाहते हो तो आपकी जो ग्रेजुएशन है वो फोर इयर्स की होनी चाहिए। अगर आपकी थ्री इयर्स की ग्रेजुएशन है तो आप इंटरनेशनल बिजनेस वाले प्रोग्राम में एलिजिबल नहीं हो। एंड फोर इयर्स की ग्रेजुएशन के बाद आपको मिनिमम वन ईयर का फुल टाइम वर्क एक्स भी चाहिए। तो जिन बच्चों की चार साल की ग्रेजुएशन है और एक साल का वर्क एक्स है वो ही इंटरनेशनल बिजनेस में अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज वो नहीं कर सकते। जो बच्चे फाइनल ईयर के अंदर भी है अपनी ग्रेजुएशन के, वो भी एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए पीजीडीएम, एचआरएम और बिजनेस एनालिटिक्स के अंदर।
और अगर हम इंटरनेशनल बिजनेस के बारे में फर्दर बात करें तो ये इन कोलैबोरेशन विद करते हैं ESCP Europe. एक बार जब ये बच्चे प्रोग्राम को कंप्लीट कर लेते हैं तो उनको post graduate diploma in management IB उनको अवार्ड किया जाता है and MIM masters in management from ESCP Europe भी उनको अवार्ड किया जाता है। अगर फ्रेंड्स हम सीट्स के बारे में बात करें तो पीजीडीएम प्रोग्राम में 240 सीट्स है, एचआरएम में 60 सीट्स है, आईबी में 120 सीट्स है और बिजनेस एनालिटिक्स के अंदर 120 सीट्स है। अगर फ्रेंड्स हम मेथड ऑफ सिलेक्शन के बारे में बात करें तो सिर्फ कैट का स्कोर ये एक्सेप्ट करेगा, कोई और स्कोर एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाता है on the basis of their performance in the CAT exam और प्रोफाइल भी ये देखते हैं। उसके बाद बच्चों को वैट, जीडी एंड पीआई के लिए बुलाते हैं। वैट करवाएंगे या नहीं करवाएंगे इनकी डिस्क्रिप्शन है। और उसके बाद फिर final selection final composite score के बेसिस पर होता है। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कि फाइनल सिलेक्शन ये किस बेसिस पे करते हैं तो कैट को ये वेटेज देते हैं, जीडीपीआई को वेटेज देते हैं। वैट यहाँ पे होगा नहीं होगा ये फाइनली डिसाइड करेंगे कि वैट को ये वेट इंक्लूड करेंगे या नहीं करेंगे। उसके अलावा academic merit, work experience, academic diversity, social diversity, इन सबको भी वेटेज दी जाएगी, जिसके बेसिस पर फाइनल सिलेक्शन बच्चों की होगी। अगर फ्रेंड्स हम फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो अगर हम पीजीडीएम, एचआरएम और बिजनेस एनालिटिक्स के प्रोग्राम को देखें तो आप देख सकते हो इन तीनों ही प्रोग्राम्स की जो टोटल फी है वो twenty four lakh sixteen thousand rupees है जो आपको पे करना पड़ेंगे। और इसके अंदर आपके सारे बोर्डिंग चार्जेस, लॉजिंग चार्जेस, ये सब कुछ इंक्लूडेड है। और अगर कोई बच्चा इंटरनेशनल बिजनेस के लिए जाता है तो उसकी जो फी है वो twenty eight lakh sixteen thousand rupees उसको ये पे करना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम कट ऑफ के बारे में बात करें तो अगर हम मेरिट बेस्ड के बारे में बात करें कि आप सिर्फ मेरिट बेस्ड अप्लाई करना चाहते हो तो आपको 95 प्लस परसेंटाइल चाहिए कैट के अंदर। अगर आप प्रोफाइल बेस्ड अप्लाई करते हो तो आपको 91 से 92 के ऊपर भी कैट में अगर आप ले आते हो तो आपको कॉल आ जाती है। और इन केस अगर कोई बच्चा मुर्शिदाबाद में अप्लाई करना चाहता है तो उसकी हम सेपरेट वीडियो भी बनाएंगे, उसकी 75 से 80 के आसपास परसेंटाइल कैट में रहती है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको फीस स्ट्रक्चर से घबराने की बहुत जरूरत, जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी स्कॉलरशिप्स भी अवेलेबल है। इसके अलावा बैंक फाइनेंस के भी ऑप्शन आपको बहुत ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे। ओपी जिंदल स्कॉलरशिप है, फिर उसके बाद बच्चों को मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप दी जाती है, पूनम ज्ञानचंदानी मेमोरियल स्कॉलरशिप है जो कि 5 लाख रुपए की है। उसके बाद मेरिट का मींस बेस्ड स्कॉलरशिप भी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के बच्चों को दी जाती है। तो आपको स्कॉलरशिप्स भी आप यहां से अवेल कर सकते हो, as well as bank finance भी आपको बहुत इजीली यहां पे देखने के लिए मिलेगा। अगर फ्रेंड्स हम 2 साल लगाने वाले हैं, 25-30 लाख रुपए खर्च करने वाले हैं अपने सारे खर्चे मिला के, तो किस तरीके से हमें रिवॉर्ड समर Placements और फाइनल Placements में देखने के लिए मिलेगा, इस सबको देखते हैं।
अगर हम पीजीडीएम के बारे में पहले समर Placements को डिस्कस करें तो टॉप 10 परसेंटाइल का जो एवरेज स्टाइपेंड था वो ऑलमोस्ट 4 लाख था। टॉप 25 परसेंटाइल का 3.82 से 90 के बीच में था। टॉप 50 परसेंटाइल का 3.40 के आसपास था और एंटायर बैच का 2.85 लैक्स का स्टाइपेंड था। और आप देख सकते हो नंबर ऑफ रिक्रूटर्स में मैक्सिमम बच्चे एफएमसीजी, एफएमसीडी में गए हैं, फिर बीएफएसआई में गए हैं, ऑटोमोबाइल कॉन्ग्लोमरेट में गए हैं, फिर कंसल्टिंग में है, ई कॉमर्स में है, फार्मा में है और टेक्नोलॉजी में। अगर मैं एचआरएम के बारे में बात करूं तो टॉप 10 परसेंटाइल का 3.9 था, टॉप 25 परसेंटाइल का 3.35 था, टॉप 50 परसेंटाइल का 3 था और एंटायर बैच का 2.56 था। और यहाँ पे अगर हम देखें तो आप देख सकते हो अगेन बच्चे एफएमसीजी के अंदर, कंसल्टिंग के अंदर, बीएफएसआई के अंदर, ऑटोमोबाइल कॉन्ग्लोमरेट के अंदर यहाँ पर गए हैं। इसके अलावा अगर हम बैच प्रोफाइल को भी देखें तो आप देख सकते हो 23% बच्चे फ्रेशर्स थे, 1 से 12 महीने वाले 8% थे, 13 से 24 महीने वाले 25% थे, 25 से छत्तीस महीने वाले 29% थे और तीन छत्तीस महीने यानी कि 3 साल से ज्यादा वाले 15% बच्चे थे। इसके अलावा एवरेज वर्क एक्स 28 मंथ्स का था, एवरेज कैट परसेंटाइल 96.42 थी, प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन 38% बच्चों के पास थी, 31% बच्चे टीयर 1 कॉलेज से थे एंड 28% 72% की जेंडर डाइवर्सिटी थी और एवरेज एज 26 इयर्स की थी। इसके अलावा अगर हम की स्टैटिस्टिक्स देखें तो टोटल नंबर ऑफ रिक्रूटर्स 102 थे, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 472 थे, टोटल नंबर ऑफ न्यू रिक्रूटर्स 21 थे, percentage increase in median CTC 11% था, मीडियन सीटीसी जो ऑफर किया गया वो 26.13 था, हाईएस्ट सीटीसी 60 लैक्स का था, प्री प्लेसमेंट ऑफर्स 154 स्टूडेंट्स को मिल गई जो कि बहुत अच्छी खासी है, और maximum offers by a single company आप देख सकते हो 55। और किन किन डोमेन्स में रिक्रूटमेंट हुई है, 16 आप देख सकते हो परसेंट बच्चे कॉन्ग्लोमरेट में, 21% बीएफएसआई में, 18% कंसल्टिंग में, 5% ई कॉमर्स में, 14% एफएमसीजी में, 7% हेल्थ केयर में, 21% टेक्नोलॉजी में यहाँ पे रिक्रूटमेंट हुई है। अगर हम फाइनल Placements के बारे में बात करें तो फाइनल Placements अगर हम पीजीडीएम और इंटरनेशनल बिजनेस के बारे में बात करें तो आप देख सकते हो टॉप 10 परसेंटाइल की जो एवरेज थी वो 43 थी, टॉप 25 परसेंटाइल की जो एवरेज थी वो 37.39 थी, टॉप 50 परसेंटाइल की जो थी वो 32 प्लस थी और एंटायर बैच की 27.67 थी। और आप देख सकते हो यहाँ पे भी काफी ज्यादा जो रिक्रूटमेंट हुई है वो आप देख सकते हो रिक्रूटर्स टेलीकॉम एंड टेक्नोलॉजी से काफी ज्यादा हैं, उसके बाद कंसल्टिंग से, ऑटोमोबाइल से, कॉन्ग्लोमरेट से या बीएफएसआई से यहाँ पे मैक्सिमम जो प्लेसमेंट हुई है इंक्लूडिंग एफएमसीजी, एफएमसीडी। इसके अलावा आप देख सकते हो 164% इंक्रीज हुई है in the number of offers जो कि कॉन्ग्लोमरेट ऑटोमोबाइल्स ने किए हैं। सेक्टर वाइज ऑफर्स भी आप देख सकते हो, कंसल्टिंग के अंदर 112 ऑफर्स थे, ई कॉमर्स में 12 ऑफर्स थे, बीएफएसआई में 95 थे, टेलीकॉम में 46 थे, एफएमसीजी में 34 थे, हेल्थ केयर में 16 थे और ऑटोमोबाइल में 37 थे।
इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम एचआरएम को देखें तो टॉप 10 परसेंटाइल की जो थी वो 42 लैक्स प्लस थी, टॉप 25 परसेंटाइल की 35 लैक्स प्लस थी, टॉप 50 परसेंटाइल की 30 लैक्स प्लस थी और एंटायर बैच की 26.42 थी। अगर हम यहाँ पे रिक्रूटमेंट देखें तो ऑटोमोबाइल में 10 परसेंट, बीएफएसआई में 8, कंसल्टिंग में 13, ई कॉमर्स में 4, एफएमसीजी में 6 और टेक्नोलॉजी में 6%। और यहाँ पे अगर हम देखें नंबर ऑफ रिक्रूटर्स कंसल्टिंग से 46 थे, सेक्टर वाइज ऑफर्स जो थे, सॉरी ई कॉमर्स से 7 ऑफर्स थे, बीएफएसआई से 14 ऑफर्स थे, टेलीकॉम से 9 ऑफर्स थे, एफएमसीजी से 9 ऑफर्स थे, हेल्थ केयर से 6 ऑफर्स थे, ऑटोमोबाइल कॉन्ग्लोमरेट से 31 ऑफर्स थे। और आप देख सकते हो 190% इंक्रीज हुआ है automobile energy and logistics company के ऑफर्स। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने कंप्लीट डिस्कशन कर लिया MDI Gurgaon की। जल्दी हम वीडियो MDI मुर्शिदाबाद की भी बनाएंगे, तो उसके लिए भी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बिकॉज सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स अब फॉर्म्स की आती रहेंगी। इसके अलावा अगर आप एडवांस workshops में एनरोल करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot, all the best, God bless you.